मुश्कार दोस्तों भटनेल आईएस यूटूब चैनल पर स्वागत हैं आपका मैं नमिंदर संदू आपको पढ़ने जा रहा हूं इतिहास जिसमें हमारा विश्य चल रहा है इतिहास मुगल कालिन भारतिया इतिहास है जो मध्या कालिन भारतियास है जो जिसमें हमने मुगलों का जो परसासने के तिहास है वो पढ़ लिया है तो आज हम देखेंगे मुगलों की जो राजसो परनाली है और राजसो आएका सत्रोथ क्या था उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगी तो हम राजसो परनाली में भी आज देखेंगे जो मुगलों की भूराजसव प्रणाली है कौन सी है मुगलों की भूराजसव प्रणाली है तो मुगलों ने क्या किया जो मुगल बादशा होते थे उन्होंने अपनी जो भूराजसव था या मुख्य सत्रोत उनका भूमी कर था उसे स्विदा अंसार या सुववस्थित रूप से संचालि करने के लिए तीन भागों में बांटा था यानि कि तीन भागों से आए प्राप्त होती थी तो उनमें हम देखेंगे सबसे पहले हम देखेंगे जो राजय सब था भू राजय सब था भू राजय सब को तीन भागों में विवाजित किया तीन भागों में विवाजित कर दिया तीन भाग कौन कौन से थे तो उसमें आज हम यहाँ पर देखेंगे सबसे पहला तो क्या था खालिसा भूमी कौन सी थी खालिसा भूमी सलत्रत काल में हम इसे फड़ चुकी है, जो खालिसा भूमी क्या थी यह बादशाह के प्रत्यक्ष नियंतन में रहती थी बादशाह के प्रत्यक्ष नियंतन में थी बादशाह के क्या थी? प्रत्यक्ष नियंतन में थी इस भूमी से जो राजसव प्राप्त होता था वो सीधे राद कोश में यानि किंद्र में जमा होता था जो खालसा भूमी है खालसा भूमी से प्राप्त होने वाला जो राजसव है वो किसमें जमा होता था राज कोश में राज कोश में जमा होता था यानि यह बादशा के नियंतर्ण में होती थी पर्टक्ष रूप से यहां पर केंदर का जो है स्वामी तब था उसके बाद हम देखेंगे नंबर दो पे हम देखें तो यहां पर हम देखेंगे जागीर भूमी होती थी क्या होती थी जागीर भूमी जागीर भूमी के बारे में यहां पर हम पढ़ेंगे जो सामंत या मुख्य सर्दार होते थे मुगल बादश्याओं के उनको जो वेतन होता था वेतन की अवज्ज में जो भूमी प्रदान की जाती थी उनको प्रदान की जाती जह से जागिर कहा जाता था जैसे हम कहेंगे कोई सरदार है जो मुगल बाजशा है उनके जो मुख्य सरदार है या व्यक्ति है या व्यक्ति है कोई सामन्त है उनको वेतन की एवज में किसमें वेतन की एवज में जो भूमी प्रदान की जाती थी जो भूमी है प्रदान की जाती थी उसे जागीर भूमी क रहा जाता था उसके बाद हम देखेंगी जो तीसरा भागयवा है सयूर्गा नंबर तीन पे है मदद ए मास या मदद ए मास या कौन सा है सयूर्गा यह इस प्रकार की भूमी होती थी कि जो धर्म से समंदित व्यक्ति होते थे जाम कह सकते हैं जो विद्वान लोग होते थे उनको दान में प्रदान कीगी जो भूमी होते थी वह सयूर्गाल कहला थी या मदद ए मास कहला थी यहां पर हम देखेंगी विद्वान जो विद्वा प्रदान लोग है या धार्मिक व्यक्ति हैं धर्म से संब्धित करती हैं धार्मिक व्यक्ति हैं उन्हें दान सवरूप प्रदान कीगी भुमी प्रदान कीगी जो भुमी है वो क्या कहलाती थी मददे माज या स्थायूर गालत कहलाती थी इस प्रकार से भूमी का विभादन रहता है उसके बाद हम देखेंगे मुगल पाश्याओं हम देखें तो जो अकबर थे कि अकबर और हम देखेंगे हमाईव और बाबर याहमाईव की बात करें इनके बाद एक जो भूरा जस ने तूरा जब्षी ने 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 आयम प्रदान किया गया और हर प्रदान किया गया प्रदान किया गया वो किसके द्वारा किया गया अक्बर के द्वारा किया गया अक्बर का अग्रगामी भी कहा जाता है किसे शेर सहाँ को अक्बर ने पहले क्या किया सरभ पर्थम अक्बर ने हम देखेंगे सरभ पर्थम अक्बर ने शेर सहाँ जो शे अपनाया था अक्बर के दुवरा इसे ही अपनाया जाता है अक्बर भी जो अक्बर है अक्बर भी इसी प्रणाली को अपना लेती है लेकिन बाद में क्या होता है यह जाबती प्रणाली है दोस्पूर्ण सिद्ध होती है क्या होती है जब दोस्त्र पुनसिद्ध होती है तो इसमें इसे ट्याग दिया जाता है और इसके बाद जो परणाली लागू की जाती है वो कौन सी है इसे हम कहेंगी नस्क या कंकूत नस्क या कंकूत प्रणाली है इसको अपनाया जाता है अकबर के द्वारा अब नस्क या कनकूत क्या थी जो पिछले वर्षों की आये होती थी या जिससे राजस प्राप्त किया जाता था जितना उनका आस्त अधार क्यार किया जाता था अनुमान की अधार पर तो वो क्या है प्रजासे या भूमी से प् देखेंगे, पिछले वर्षों के जो औस्त लगान प्राप्त किया जाता था, लगान है जो प्राप्त कर लिया जाता था, पिछले वर्षों में जो पिछले वर्षों में जो औस्त निकाली जाती थी, जो लगान प्राप्त किया जाता था, यानि पिछले वर्षों में उसी के अनुमान पर उसी के अनुमान पर ब्यूम कर प्राप्त किया जाता था उसे नस्क या कन कूट कहा जाता था फिर से हम इसे ढंक से समझेंगे जो कनकूत है या नस्क है ये क्या था कनकूत या नस्क एक शवद में कहा जाए देखा जाए तो ये क्या है अनुमान के अधार पर इसके अनुमान के अधार पर या अंदाजे के अधार पर जो भूमी कर प्राप्त किया जाता था वो क्या था कनकूतिया नस्क कहला होता था इसके बाद हम देखेंगे आईने देह्शाला क्या है आईने देह्शाला प्रणाली है नि आईने देह्शाला प्रणाली है जो यह है अकबर के दुवारा किसके दुवारा अकबर के अकबर के दुवारा कब पंद्रासो इस्वी में असी इस्वी में अपनाई जाती है यहां पर प्रश्ण पूछा जाएगा कि अक्वर ने अपने राज्या विशेक के कौन से वर्ष तो देखेंगे तो वर्ष कौन सा बनता है 1556 में गद्धी पर बैठा तो यहां पर बनेगा लगबक चौवी में अपने राज्या विशेक के चौवी में वर्ष सन कुचा जाएगा तूंत्रासो अच्वी में आए ने दह्शाला जो पढ़ती है भूर राज्यसाव की या भूमी कर या लगान प्राप्त करने की तो कब शुरूकी लगबग तंद्रासो अस्य इस्वी में इसके प्रणेता तोडरमल बंदोबस्त भी कहा जाता है क्या कहा जाता था इसका प्रणेता टोडरमल होने के कारणी से तोडरमल बंदोबस्त भी बंदोबस्त भी कहा जाता था फिर हम देखेंगे इस प्रणाली का किस प्रकार की थी जो आईने डहसाला प्रणाली है इसमें क्या होता था जो पिछले दस वर्ष हैं क्या है पिछले दस दस वर्षों के जो उत्पादन हुआ उत्पादन होता है उसका आस्त निकाल कर क्या आस्त निकाल कर आस्त निकाला जाता था और उसी वर्ष के उसी वर्ष के जो प्रचलित जो प्रचलित मुन्य है उसी के अदार पर औस्त निकाला जाता था औस्त निकाला जाता था नहीं कि पिछले दस वर्सों का जो उत्पादन है औस्त उत्पादन है उससे जो भूरा जैसा परता प्राप्त होता है और उसी वर्स का जो प्रचलित मुल्य है उसी के अदार पर यहां से क्या किया जाता था लगान वसूल किया जाता था लगान वसूल कर लिया जाता था और यह लगान है नकद वसूल किया जाता था नकद वसूल किया जाता था और हर वर्ष जानिकि जो लगान का एक बटा दस भाग हर वर्ष वशूल किया जाता हर वैस वेसूल किया जाता था आईने दहसाला प्थी जिसमें क्या होता था पिछले दरस वर्षां का जो पिछले वसूर किया जाता था उसी वर्ष में यानि कि हम देखेंगे 1580 में शुरू होता है और 1590 इसवी में जो 10 वर्ष पूरे होगी और इन्हीं 10 वर्षों का जो ओस्त है दस वर्षों का जो ओस्त है ओस्त फसल निकालेंगे इस प्रकार से हम देखेंगे 1581 में जितने क्योंटल फस उनी के अधार पर आस्त निकाल कर यहां से टेक्स वसूल किया जाता था और यह दस वर्ष बाद नहीं होता था यानि हर वर्ष एक बटा दस भाग वसूल किया जाता था और नगत ही वसूल किया जाता था तो यह थी आईने देह्शाला पदती और मुगल काल में जो भूरा ज दिया गया था फिर यहां पर हम देखेंगे जो आस्त है जो आस्त निकाला जाता है जैसे मुगल काल में हम देखेंगे मुगल काल में होता क्या था मुगल काल में भू राजसव है जो भू राजसव है वो कितना एक तिहाई एक तिहाई वसूल किया जाता था एक तिहाई यानि एक बटा तीन भाग है जो वसूल किया जाता था आईने जो दहशाला पती है इसमें भी क्या होता था दस वर्सों का आस्त निकाला जाता था और एक तिहाई जो आस्त है वो वसूल किया जाता था लेकिन पती बर्ष की बात करें तो एक बटा दस भाग है जो पती बर्ष वसूल किया जाता था जो आईने दहसाला प्रणाली है इसकी बात करें हम जो दहसाला पदती है यहाँ पर हम देखेंगे जो दहसाला पदती है यह उनीक शेत्रों से वसूल क थी आगय जाने शेत्रों में लागू कीगी यहां पर क्या थी मैं जाप्ती प्रौंई लागू थी गडशीन भारत मेंय धुख्ष Komma humility प्रशाजा के समय दक्षिन भारत में भी से लागू कर दिया जाता है दक्षिन भारत की बात करें तो यहाँ पर मुर्शिद कुली खान मुर्शिद कुली खान के दोरा लागू किया गया जिसे दक्षिन भारत का टोडनमल भी कह सकते है इस प्रकार थी अकबर के समय की भूरा जासव प्रणाली है जो मुगल काल की भूरा जासव प्रणाली है फिर से हम देख लेंगे किस प्रकार था मुगल काल में जो भूरा जासव है ध्याम से पढ़ देंगे ताकि यह ची तरह से याद हो जाए हम पर दें मुगल कालिन राज क्रिशी प्रदान देश है और सबसे आयका जो बड़ा स्थ्रोथ है वो क्या है भूरा जिसम है आज भी हम देखें जो करोना काल रहा भारत में सारी अर्थवस्ता जा दुनिया में अर्थवस्ता देखें तो चौपण होने के गार फर थी लेकिन जो क्रिशी का क्षेतर है यह हमें कुछ ना कुछ देखने को मिला है उसमें भी हम देखेंगे मुगल काल था उसमें भी क्या था जो फूराजसव की था जो आयका मुख्य सत्रोथ था क्या था फूराजसवी आयका मुख्य सत्रोथ था तो यहां पर हम देखेंगे राजसव प्राप्ति को जो होती थी ज उसे असान या स्विदा अजनक बनाने के लिए भूमी को तीन भागों में भी बंठा गया था भूमी के तीन भागों हम देखेंगे तीन प्रकार की भूमी कौन कौन सी थी उस समय मुगलकाल में तीन प्रकार की भूमी थी इससे राजय सब असानी से प्राप्ट किया जाए सक कि भूंकर प्राप्त होटा थी कि पूराजस प्राप्त होटा था ठीक जो भू में जमा हो था राज को स्वें जमा होता था यह ती इस भाद उसकेवान है जागीर फूमी जागीर ऑठी यहां झाय हम थे दो मुखनों के मुख्य सर्दार हैं जा थी यह सामन्त कह सकते मुगलों के मुख्या सरदार व्यक्ति या सामन्त है उनको प्रदान की भूमी होती थी उन्हें या भूमी वेतन के बदले प्रदान की जाती थी कैसे की जाती थी जो वेतन होता था वेतन के बदले में जो भूमी प्रदान की जाती थी वह भूमी जदीर भूमी कहलाती थी फि प्रदानी की जाती थि धार्मिक एधी जा विद्वान लोग है तो अन्हें परदान के जिए कि जो भूमी थी सेवरगाल कहलाती थी या मदली मास कहलाती थी फिर हम देखें कि جो मुगलाज शाय क्वा अपार के समने आया माँ आधार प्रदान किया गया मुगल कालिन वूराज़यस्व प्रणाली कुंकि बावर्य हमाहिक की इसक्र समय नहीं को एससे काम कर सकते शमय कर सक्ते क Jackson का समय को नहां प्रणार किया सब से पहले तो उसने क्या किया तेफ गदी पर बैठा तो हमने देखा कि पानी पाद्विट एयोन में लड़ना पढा उसको है मुक एस साथ लेकिन जैस उसने ने जापती प्रणाली को ही अपनाया में जापती प्रणाली को उपनाए सरब परत्रम शेञत dan के दौरह इस प्रणाली गया इस समय देखेंगे तो जापती बनाली है जो शेरसान ने अपनाई थी और अकबर के द्वारा लगब हम देखेंगे वही निए अपनाईगी जो पहले शेरसान के समय अपना रखती थी इसलिए अकबर का अग्रगामी कहा जाता है किसे शेरसान को लेकिन कुछ समय बाद क व्लिड केंगे और दोष्म पर्ड़ी तो इसे अत्याग दिया गया तो। इसके इस्तान पर कौन से प्रनाली लागू की गी tut नस्क या कनकूत आज और कनकूत Seitख अ SUPER क्या तो हम अंदाजा है सकते हैं यह हम कहेंगे अनुमान के अदार पर हम देखेंगे जो पिछले वर्सों का उत्पादर हुआ है उसका आस्ट कितना रहा है उसी आस्ट के अधार पर अंदाजा लगाकर जो भुमी करता डार्ट किया जाए उसे तन्पूतिया नस्व कहा जाता था उसके बाद हम देखेंगे अक्बर के वारा काफी महत्तपुन रहती है प्रणाली दे शाला परती है जो गई आइने दह्षाला पर्दी कौन सी है आ इने दहशाला प्रणालि ये जो इसका जनक हूं था ये टोडरमल था और ये लागपों किस समय कीगी अकबर के समय कीगी औपधित-शी ब्रक्ति-चया अकून से रहम शकैनला सेवच हटा 24 पुर्मल बंद्विभ स्वाज जाता है इसमें क्या था प्रणाली में पिछले 10 वर्सों का इसके तशला का जाटा था ईनिया विचरी जो 10 वर्ष है यानि पहले हम देखेंगे पंद्रा सो एकतर से असी तक जो इस पर रिसर्च की गी तो पिछले दर्स वर्सों का जो अस्त उत्पाद्र होता था वह निकाल कर और उनी वर्सों का जो प्रचलिक मुल्य था उसी के अधार पर लगान वसूल किया जाता था पर यह है नकद वसूल किया जाता था और हर वर्स एक बटा तीन है दस है जो एक बटा दस भाग वसूल किया जाता था एक बटा दस भाग वसूल किया जाता था और वैसे मुगलकाल में देखा जाए जो मुगलकाल का भूरा जिस वह जो एक तिहाई एक बटा तीन भाग वसूल किया जाता था और पूरे दैसाला पत्ती का देखा जाए तो ये भी क्या था, एक बटा, तीन भागी वसूले किया जाता था, फिर हम देखेंगे, दैसाला पती, कहां कहां लागू थी, दैसाला पती, पूरे भारत में लागू नहीं थी, यह उनीक शेत्रों में लागू थी, रहां जापती प्रणाली लागू हुई थी, उसके बाद देखेंगे, दक्षिन भारत में यह लागू नहीं की गी, दक्षिन भारत में कब लागू होती है, दक्षिन भारत की बात करें, तो दक्षिन भारत में दैसाला प्रणाली, शाजा के समय लागू होती है, किसके दवारा लागू की जाती है, मुर्शिद कुली खान के दवा बंताई प्रनाली कौन सी थी जो बंटाई प्रनालि भी लागू ठी बंटाई प्रनाली को भाउली के नामसे भी जना गया है इसका एक नामब और था भाउली भावली भावली भी कहा जाता था बंटाई प्रनाली हम देखेंगे जिसमें हम देखेंगे खेत बंटाई होती थी कौन सी थी खेत बंटाई पहले भी हम सल्थंतकाल में पढ़ चुके हैं दूसरा हम देखेंगे लंक बटाई होती थी लंक बटाई होती थी और तीसरा कौन सी होती थी रास बंटाई यह है तीन परकार की होती थी फिर अकबर के समय भूमी को तीन भागों में बाटा गया अकबर के समय कितने भागों में चार भागों में विभाजित किया गया है हम रेखेंगे पहला हम पहलच पोलज, फिर है पर्ती, फिर इसके बार हम देखेंगे चाचर, एक प्रकार है इसका बंजर, बंजर, इसकार के हम देखेंगे पोलज, पर्ती, चाचर और बंजर, कितने भागों में बंटा गया? चार भागों में अक्बर के द्वारा भूमी को बाठ दिया जाता है, इन चारों में हम देखें यहां पर, सबसे पहले जो है पोलज, पोलज भूमी कैसी थी? पोलस भूमी की बात करें तो यह इस पर हर वर्स क्रिशी की जाती थी जो पोलस भूमी है इस पर हर वर्स क्रिशी की जाती थी यानि के हर साल हर साल पैदावार पैदावार देने वाली जो भूमी थी हर साल पैदावार देने वाली या बोई जाने वाली भूमी थी वहded Polish कह लाती थी उसके बाद हम देखें के कौन सी भूमी है परती भूमी यह ऐसी भूमी थी जिसे एक वर्ष उपजाओ होने के लिए या औरुरक होने के लिए चोड दिया जाता था या यानि इसे एक वर्ष छोड़ कर इसे एक वर्ष तक उर्वर या उपजाओ होने के लिए ठोड़ दिया जाता था पिसे इसे हम देखेंगे इस वर्ष्ष यह से दो हजार बीस में इसमें कोई फसल बोदी, इसे या तो 6 महिने के लिए एक फसल है, जैसे 6-6 महिने, 2 फसल होती है, इसमें इस फसल को उगा लिया, बोलिया, काट लिया, लेकिन ये फसल नहीं लिए, और अगली फसल ले लिए, इस प्रकार की है, भुमी होती थी, या 2021 में से बुह जाएगा, फिर है तीसर या चार वर्षों तक खाली छोड़ा जाता था, इसे तीन या चार वर्षों तक, हम देखेंगे, तीन या चार वर्षों के बाद, इसकी बुआईया, हम कहेंगे, बोया जाता था, फसल बोया जाती थी, यानि के दो तीन वर्षों बाद, दो तीन वर्षों बाद, इसे बो नहीं होता, जिसमें कुछ नहीं होता, इसे पांच वर्षों के बाद, जब इश्वर के क्रिपा हो, तो इस पर बुआई बीजा ही होती थी, इस प्रकार समझेखेंगे, आकपर ने पॉलत, पर्ती और चाचरवे बंजर भुमी को चार भागों में बांट कर यहां से भूरा ज हम देखेंगे अकबर के समय क्या होता था भूमी की पैमाईश की बात करें भूमी की पैमाईश होती थी भूमी की पैमाईश होती थी भूमी की पैमाईश जो है पहले अकबर से पहले कौन सा था सिकंद्री गज काम में लिया जाता था कौन सा सिकंद्री गज है जो काम में लि कॉन सा इलाही गज्ज है जो अपनाय जाता है इसके अत्रेक्त हम देखें तो अक्पर के पहले तनब तनब जो है तनब का प्रयोग भी तनब का जू प्रयोग भी क्या है भूमी पहमाईश के लिए किया जाता था भूमी पहमाईश के लिए की जाता था तनब क्या थी तनब एक तंबू की रसी होती थी तनबू की रसी होती थी लेकिन अक्बर के द्वारा तनब के स्थान पर किसका प्रियोग किया गया जरीब का प्रियोग किया गया किसका जरीब का प्रियोग किया गया जर पास के डंडे में लोहे की कडिया लगी होती थी जो भूमी 25 के काम आता था भूमी की 25 की जाती थी इस जरीब से और जरीब का प्रियोग करने वाला प्रथम बादशाह या शासक हम कहें तो वो कौन था अकबर ही रहता है जरीब का प्रियोग करने वाला अब मुगलों में हमने पहले भी देखा जो भूराजसव की दर है तो कितनी थी एक बटा तीन भाग है जो वसूल किया जाता था कर के रूप में या टेक्स के रूप में कितना एक बटा तीन भाग वसूल किया जाता था एक कर हम देखेंगे जो शाजां है शाजां के ठेकेदारी प्रथा जो है किसके समय प्रेचलीद हुई साजा के समय प्रेचलीद हुई थी इसके बाद हम देखेंगे जो मुगल काल में अन्या भूराजसव के सत्रोत है हाँ सारी राजसव के अन्या सत्रोत कौन से हम देखेंगे मुगल काल में मुगल काल में जो राजस्व है उसके अन्य सत्रोत कौन कौन से अन्य सत्रोत में हम देखेंगे मुगल काल में जजिया है जकात है खुमस है इस परकार के जो कर है तमगा है इस परकार के कर है जो वसुल किये जाते थी बाबर और हिमायू के समय हम देखेंगे जजिया वसूल किया गया अब जजिया की शुवार देखे जजिया महम्मद बिन कासिम कब महम्मद बिन कासिम अरब आक्रिनकारी था महम्मद बिन कासिम महम्मद बिन कासिम के समय 712 इस्वी में वसूल किया गया कब 712 इसमी में वसूल किया जाता है और अंतिम मुगल बाश्चा हम देखेंगे 1700 लगब 20 के समय जो महम्मद शाह महम्मद शाह के दौरा इसे समाप्त किया जाता है आंतिम रूप से यहां पर जल्धिया समाप्त होता है लगब हम देखेंगे 1000 वर्सं तक कितने वर्षयं तक एक losers तक लगबग भारत से भारत से ज़िया वसूल आगया अब जल्धिया क्या था ज़िया गैर मुस्लिम जो लोग गैर मुस्लिम जो लोग होते थे उनसे वसुल किया जाता था किन से जो गैर मुस्लिम होते थे पहले क्या होता था जो इस तरह होती थी बच्चे होते थे सादू सन्यासी होते थे ब्रामन होते थे उनसे जग्या नहीं वसुल किया जाता था लेकिन सलत्रत काल में हम देखेंग कि जो फिरोज शाह तोगलक है काॉन फिरोज शाह तोगलक फिरोज शाह तोगलक के समय साधू सन्यासी बच्चे इस्थ्य आपक अपक सबसे ही जजजिया वसूल किया गया था और जजिया हम देखेंगे 1564 इस्वी में अकबर के दोराई से समाप्त कर दिया गया था अकबर ने समाप्त कर दिया था लेकिन फिर से लागू हुआ यह चलता चलता हम देखेंगे अंतिम रूप में हम देखेंगे मुहमद शायदेन के समय समाप्त हो जाता है जजिया फिर हम देखेंगे जो जकात कर है जदिया के अलावा हम देखें ले में देखा जो जदिया है जकात कर होता था यह मुस्लिम लोग होते थे जो या इसलाम से संबंदित या मुस्लिम लोगों से लोगों से वसूल किया जाने वाला वसूल किया जाने वाला एक टैक्स था करसा क मुसलिंगों से वसूल किया जाता था, 40% यह हम कहेंगे 10.5% है जो यह कर वसूल किया जाता था, यानी जो मुसलिम होटों है उनकी संपत्ति कि रक्षा के लिए, संपत्ति की रक्षा की ether में वसूल किया गया जो टेक्स है वह कौन सा था? जकात कर रहता है और हम देखेंगे अकबर के दोबारा अकबर के दोबारा क्या किया जाता है जकात वे जज्या जज्या दोनों को ही वसूल करना बंद कर दिया जाता है इसके दोबारा हम देखेंगे एक करता खुमस जो हमें सल्तुन काल में भी पड़ा है कौन सा कर था खुमस क्या था जो लूट का धन प्राप्त होता था या लूट का माल प्राप्त होता था लूट का जो धन प्राप्त होता था यह एक बटा पांच भाग है जो रज्या को मिलता था और एक बटा चार भाग इसको मिलता था सैनिकों को मिलता था लेकिन बार में क् कर सघ्रुटे कि यह सारा का सारा जो धन है बादशाह ने स्वैम अपने पास रखा क्योंकि जो मुगलकार कि उससेनिक चैनि क्या होते थी waitant भोग होते थी उनको waitant दिया जाता था इसलिए बादशाने लूट का जो ने सेम के पास ही रखा फिर हम देखें कि तमगा कर के बारे में भी हमने पड़ा जो तमगा कर है तमगा जो कर है इसे जहांगीर के द्वारा समाप्त कर दिया जाता है किसके द्वारा जहांगीर के द्वारा तमगा कर समाप्त कर दिया जाता है किसके दुवारा पैसन्फ पूजा जाए तमगा करको समाक्त करने वाला मुगलबाश्याकन तो जहांकीर है तो हम फिर से पढ़ लेंगे फिर से देख लेंगे इसको रुपीट कर लेंगे हम तो हमने क्या रेका अकपर के दुवारा क्या किया जाता है भूराजसों का निर्धार्ण किया जाता है भूराजसों के निर्धार्ण के लिए भूमी को चार भागों में बाढ़ दिया अकबर ने कितने भागों में बाढ़ दिया चार भागों में कौन कौन से है एक तो है पोलज दूसरा है परती भूमी और तीसरा है चाचर भूमी और पांच माँ है चौथा है बंजर भूमी कितने परकार की भूमी है भूरा जिसम के निर्दारण के लिए अकबर किसमे चार पहली कौन सी है पॉलस भूमी जिसमें हर साल बोई जाती है जो भूमी हर साल जो पैदावार देती है वो कौन सी भूमी है पोलस भूमी पर उसके बार है परती भूमी परती भूमी जिसे एक वर्स के लिए बिना बोए छोड़ दिया जाता है ताकि उपजाओ हो जाए या अरवरा हो जाए ठीक है फिर है उसके बाद चाचर भूमी जिसे तीन चार वर्सों तक बिना बोए रखा जाता है यानि तीन चार वर्सों बाद जो पैदावार देती है उसके बाद हम देखे तो बंजर भूमी आती है चाचर भूमी के बाद है बंजर भूमी बंजर भूमी पर पांच वर्सों के बाद लगए चार पांच वर्सों बाद जो भूमी है बोई जाए जिसके बिजाई हो जिससे पैदावर प्राप्त हो इनके पांच च्छा वर्स तक जो भूमी कुछ नहीं देती वो बंजड़ ही काल आएगी कौन कौन सी है पॉलर्स परती चाचर और बंज अधरी गज़ लेकिन अकबर ने किसका निर्मान शुरू किया जा किसको अपना इलाही गज़ को भूमी की पहमाइस के लिए शुरू किया जाता है और एक तनब जो तनब है एक तंबू की रसी होती थी इसका प्रियोग भूमी की पहमाइस के लिए होता था लेकिन तनब की जगह पर जरीब का प्रियोग भी अकबर के ही दुबारा किया जाता है जरीब का प्रयोग करने वाला अक्वल प्रत्म मुगर्बाद शाय प्रत्म सासक था जिसने जरीब का प्रयोग किया भूमी की पहमाईश के लिए और जरीब एक बास के डंडे पर लोवे की कडिया लगी होती थी तो यह थी जरीब थी भूमी की पहमाईश के लिए फिर उसके तक हमें प्रतहिता ऑने आती जो ठहके दारी प्रथा है वह भी शाया कि समय ही हमें देखने को मिलती इसाडा कि समय एक ठगी प्रता हुआ ंवर्फ हा एक ठगी प्रता भी प्रारम होती है पतक अ कहया ड़ किच two air यह शाह जाह किसे नहीं शुरू होती है जो बिलिम बेंटिक के काल में ठगों पर रोक लगाई जाती है फिर हम देखेंगे जो मुगलकाल है मुगलकाल में जो राजिस्व के अन्य सत्रोत है जो राजिस्व भूराजिस्व था उसके बाद हम देखेंगे अन्य सत्रोत है अन् हो NA или KPAR नेसे ज़्यायवस tommy जाता है अर जए करता है यहां से जद्याव हमस系 कर दिया जाता है नेकिन कि सोना सो पंदरा सो चौन सच्छ में हम देखते हैं अकभर के द्वाराइसी स्माप्त कर दिया जाता है इसाथ सो कर के दोरा समापत कर दिया जाता है लेकिन साथ सो बारा के बाद सत्रा सो बीस इस वी का जो समय है सत्रा सो बारा में शुरू होता है सत्रा सो बारा में यह है बीस में समापत हो जाता है मुहम्मद बिन कासिम से लेकर मुहम्मद शाह तक अंतिम रूप तक यहां तक चलता है इसके बाद कभी वसूल नहीं किया जाए लागब एक हजार वर्सों तक जो ज़दिया है भार्स से वसूल किया जा गया तर्किया मुगल शासकूं के दौरा फिरह जाकात यहां मुस्लमानों से वसूल किया जाने वाला टैक्स था यहां उनकी संपत्वी की रक्षा किया वज़ में वसूल किया जाता था या तो धाई परसंट वसूल किया जाता था या हम कहेंगे चालिस परसंट है जो वसूल किया जाता था किन से मुस्लमानों से लिया जाने वाला धार्मी करता उसके बाद हम देखे तो खुमस क्या है जो लूट का माल होता था लूट का धन होता था उसका हिस्सा हमने देखा जो तुर्कों के समय देखे तो एक बड़ा चार भाग जो सेनिक है उनके पास होता था एक बड़ा पाँच भाग है जो राज्या के पास लेकिन मुगल बाश्या उन्हें ऐसा नहीं किया जो सारा धने स्वैम के पास रखा राज्या के केंदर के पास रखा राज्या कोस्ट में ही जमा किया क्योंकि जो कर दिया गया था